ये हैं चाहते की कहानी के आज रात के एपिसोड में आप देखेंगे कि प्रिशा बहुत जादा घपराई होगी और वो पुलिस स्टेशन में रुद्राक्ष के पास जाही रही होगी तब ही पुलिस ओफिस हरा करके उसे रोक लेते हैं और कहते हैं कि मैडम आप इस तरीके से पुलिस के नियमों का उलंगन करके नहीं जा सकती आप पहले इन पेपर्स पर साइन कीजिए अपना जो आपने नोटिस लिया था कि रुद्राक्ष आपके करीब भी आया तो उसे जेल पहुंचा दिया है उसको खतम कीजिए तब ही आप अंदर जा सकती है प्रिशा कहती है ठीक है दिखा और वो साइन कर देती है और फिर वो अंदर जाती है और कहती है कि तुम पागल मत बनो वो मेरा पती है और इसके लिए ये पेपर्स क्या इसे पाड़ कर तुम फेंक सकते हो जैसे ही प्रिशा रुद्राक्ष के पास जाती है वो उसे छूती है देखती है पुलिस अंस्पेक्टर कहता है कि हाँ यहाँ पास में एक क्लिनिक है मैंने पहले से ही बात कर ली है चलिए हमें से वहाँ लेकर चलते हैं प्रिशा कहती है डॉक्टर मैं हूँ या आप मैं डिसाट करूंगे आप इसको हमें होस्पिटल ही ले जाना पड़ेगा वरना इसक करता है कि क्या नहीं नहीं मैं यह उप्रेशन वग्यरा कुछ नहीं करवाऊंगा मैं ठीक हूँ नीन के गोली के वज़ा से कोई ऑप्रेशन करता है क्या तुम पागल हो प्रिशा कहती है कि हाँ ऑप्रेशन तो मुझे तुम्हारा करना होगा तब ही तो तुम ठीक होगे न तो रुद्राक्ष कहता है कि मैं यह सम नाटक कर रहा था तुम्हें अपने पास बुलाने के लिए और प्रिश्या चुप होकर रुद्राक्ष को घूरती और कहती है कि मैं पहले से ही जानती थी कि तुम्हें नाटक कर रहे हो क्योंकि मैं डॉक्टर हुआ और एक डॉक्टर स मुझे माफ कर दो, मैं सिर्फ तुम से प्यार करता हूँ, मैं तुम से माफी मागने के लिए ही ये सब कर रहा हूँ प्रिशा कहती है, तुमने एक बार मुझे फिर से धोका दिया है, बलके तुमने मुझे दुबारा धोका दिया है, तुम ऐसा पहले भी कर चुके हो रुद्राक्ष में जा रही हूं मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी जैसे प्रिशा मूर्ति है इंस्पेक्टर को देखती है और आप आपको शरम नहीं आए ऐसे इंसान का साथ देते हुए और आप inspector है उसकी हिफाज़त करने की वज़ाए आपको इसे arrest करना चाहिए उसके उल जलूल activities के लिए inspector कहता है कि देखिए मैं रुद्राक्ष का बहुत बड़ा fan हूँ और फिर flesh wreck में दिखाया जाता है कि कैसे inspector ने रुद्राक्ष की मदद की और कैसे रुद्राक्ष ने inspector के साथ मिल कर प्रिशा को यहां बुला कर उससे sign करवाने का पूरा plan बनाया दूसे तरफ आप देखेंगे कि प्रिशा कहती है मुझे तुम पे बहुत गुस्सा आ रहा है और मुझे inspector इसके खिलाफ फिर से वो legal case फाइल करना है कि यह मेरे आसपास भी ना भठक सरे पुलिस कहती है ऐसा नहीं हो सकता विकोज आपने खुद कैंसल कर दिया है वो contract इसके लिए आपको थोड़ा wait करना होगा फिर apply करना होगा प्रिशा कहती है ठीक है मैं कुछ time वाद यह जरूर करूँगी लेकिन फिलाल महिया से जा रही हूँ दूसे तरफ आप देखेंगे कि युवराज और महिमा आपस में मुलाकाट करते हैं जहां पर युवराज महिमा की खूप सारी तारीफ करता है और कहता है कि क्या चाल चली है तुमने प्रिशा और रुद्राक्ष को इस तरह से अलग किया है कि प्रिशा तो रुद्राक्ष को देखना क्या उसे चुने तकी पर्मिशन नहीं दे रही और बिचारा वो नला खुराना तो बरबादी हो चुका है प्रिशा के बारे में बात करते हुए महिमा बहुत ही ज़ादा खुश होती और अपनी तारीफ सुन कर बहुत ही ज़ादा है और कहती है कि यह तो सिर्फ मेरी पहली चाल थी अगली चाल देश से तो पूरा खुराना परिवार तबाह हो जाएगा और रुद्राक्ष के बारे में सोच कर युवराज भी बहुत ज़ादा खुश होता है दूसरी तरफ आप देखेंगे कि प्रिशा अपने घर पहुँचेगी जहाँ पर GPS यानि कि उसके डैड उसे पूछेंगे कि कैसा है रुद्राक्ष प्रिशा कहती है कि उसको कुछ हुआ ही नहीं था अपा वो तो बस नाटक कर रहा था मुस्से मिलने का युवराज इन दोनों के सारी बात चुपकर सुन रहा होता है और सारी बातें वो महिमा को कॉल करके बता देता है कि रुद्राक्ष ने पुलिस टेशन में सुसाइट करने का प्लान बनाया था लेकिन पायना उसे information देती है कि मैम आरेटृर करवा दिया और वहाँ पर रिसीप भी कर लिया है और कोछन में अइंही दूम्हें कोर बें पता बहां किसकी और को कोश Morgenे कीं सम्हाल के जुबान अपनी बात करें क्योंकि मैं अब रुद्राक्ष खुरान की वाइफ हो अहाना कहती है कि तुमने जबरदस्ती रुद्राक्ष से शादी की है वो तुम्हें पसंद तक नहीं करता फिक इस हग से तुम खुद को रुद्राक्ष की वाइफ समझ कर खोश होत है तो यहां पर कहती है महिमा कि देखे एक तो मैं आप लोगों के घर में जो प्रॉब्लम चल रही है उसको ठीक करने के कोशिश कर रही हूं आपको पता है रुद्राक्ष ने सुसाइट करने के कोशिश की थी जेल में जिसके बाद यह पूरी ख़बर मीडिया में फैल कहता है तुमने जो किया ठीक किया एक तो यह घर के लडाई में हमारा साथ दे रही है और अहाना तुम इसी को डांट रही हो तुम्हें कुछ अकल है नहीं और वो महिमा के सामने अहाना को चुप करा देता है और कहता है चलो चल कर मैं भी मीडिया में तुम्हारे साथ चलत झालाँ हैर झालाँ है सोटेवार कुई